आज हम बनाएँगे शाही टुकड़ा। पुराना दिल्ली का ये फेमस शाही टुकड़ा है। आज उसी तरह हम तैयार करेंगे शाही टुकड़ा। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है और टेस्टी भी है। और ये हमने लिया है ब्रेड। ब्रेड को हम इसी तरह से किनारे में काट लेंगे। आप चाहे तो इसे बिना काटे भी आप इसे इसी तरह से बना सकते हैं। ये किनारे थोड़ी सी हार्ड होती है तो हम किनारे जो है उसको काट लेंगे। और इस तरह की एक केक वाला ट्रे लेंगे या कोई भी आप नॉर्मल से प्लेट ले सकते हैं। उसी के नाप से आप इसे जैसे सेट करना चाहते हैं उसी हिसाब से इसे सेट कर लेनी है और इसी हिसाब से काट लेनी है। इसे डबल लेयर में हम इस तरह से बनाएँगे। और ये देखिए इस तरह से आप चाहे तो बड़ा सा ट्रे या कोई भी प्लेट आप जिससे आपको आसान लगे उससे आप तैयार कर लीजिए। हमने इसे छोटे से ये में तैयार कर रहे हैं। अब ये हमने घी गरम करके रखा है। घी में हम इसे ब्रेड को फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो ऐसे तेल भी, कोई भी तेल में आप इसे फ्राई कर सकते हैं। घी में फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसे हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। और देखिए कितना अच्छा हमारा गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। और इसी तरह हम सभी को फ्राई कर लेते हैं। इसे ज़्यादा फ्राई ना करें, अगर ज़्यादा करेंगे तो ये कड़क सी हो जाएगी। बस इसे हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर होना चाहिए, तब तक इसे फ्राई करनी है। और ये देखिए इसी तरह हमने सभी को फ्राई कर लिए। अब इसे साइड कर लेंगे। और फिर दोबारा हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया, उसमें डाल लिया हाफ कप चीनी और हाफ कप पानी। अब इसका हम चाशनी तैयार कर लेंगे। अब इसमें टेस्ट के लिए हाफ छोटी चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस इसमें थोड़ी सी चिपचिपापन जैसे होना चाहिए, बस एक तार वाला भी नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा होना चाहिए। और इसमें थोड़ी ऐड कर लेंगे केसरी फूड कलर। आप चाहे तो फूड कलर के बदले में आप केसर के धागा भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा हमारे कलर हो गया है। अब इसमें थोड़ी सी नींबू का रस डाल लेते हैं।
इसमें बीज गिर गया, इसे बीज मिलाना नहीं है, बीज को हटा देनी है। और ये देखिए हमारे चिपचिपापन थोड़ी सी बस चिपकने चाहिए, इतना दर इसे चीनी को तैयार कर लेनी है। अब इसे हम गैस पर के साइड कर लेंगे। और ये देखिए जो ब्रेड हमने रखा था फ्राई करके उसे जिस ट्रे में हमने ये करके रखा था माप के, उसी ट्रे में फिर इसे हम सेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे सिरा में डायरेक्ट डाल के भी आप इसे इसमें रख सकते हैं। हमने पहले सेट कर लिया और उसके ऊपर में जो चीनी का सिरा हमने तैयार करके रखा है उसके ऊपर हम डाल लेंगे। गर्मा गर्म इसे डालनी है, ठंडा ना होने दे। और डालने के बाद सेम कढ़ाई हमने लिया, आप चाहे तो दूसरा कढ़ाई भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे दूध। दूध हमने हाफ लीटर लिया है। अब इसमें हम डाल लेंगे कॉर्नफ्लावर दो चम्मच, एक चम्मच शुगर पाउडर। आपको मीठा जितना पसंद है उसी हिसाब से आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और दो चम्मच मिल्क पाउडर। अब इसे सिंपल से इसी तरह से सिंपल प्लेटफॉर्म में इसे अभी गैस पे चढ़ानी नहीं है, अच्छे से इसे मिक्स कर लेनी है। इसके अंदर कोई भी गांठ या लम्स बिल्कुल भी ना बने रहे, अच्छे से मिक्स कर लेनी है। मिक्स करने के बाद इसे हम गैस ऑन करके गैस पे चढ़ा लेंगे और इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। चलाते हुए इसे पकानी है, इसको बिल्कुल छोड़नी नहीं है। और देखेंगे जैसे धीरे धीरे ये इसे चलाते रहेंगे और इसे पकाते रहेंगे। जब देखेंगे एकदम क्रीमी सी हमारे क्रीमी बन के तैयार होके, और देखिए ये दमक हमारे क्रीम बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं इसे और थोड़ी सी गाढ़ा करेंगे। ये देखिए इतना गाढ़ा कर लेनी है। अब इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे। ये हमारे क्रीम बन के तैयार हो गया है। अब जिसमें हमने ब्रेड और चीनी का शीरा हमने यह करके रखा है, उसी के ऊपर सारे हमारे ये क्रीम को हम इसके ऊपर डाल लेंगे। ये देखिए चारों तरफ डालने के बाद इसे अच्छे से फैला लेनी है और इसके ऊपर हम डाल लेंगे बारीक कटी हुई बादाम। आप अपने पसंद के हिसाब से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। और बारीक कटे हुए पिस्ता। अब इसमें ऐड करेंगे टूटी फ्रूटी, रेड कलर की टूटी फ्रूटी।
और थोड़ी सी ग्रीन कलर की टूटी फूटी। और ये देखिए हमने अच्छे से इसे गार्निश कर लिया है। आप इसे एक दो घंटे तक इसे सेट होने दीजिए, दो से तीन घंटा। अच्छे से सेट होने बाद इसे फ्रिज पे आप रख सकते हैं। आधे पौने घंटे के लिए या एक घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख लीजिए और अच्छी तरह से जब ठंडी हो जाए, ठंडी होने बाद इसे निकालनी है। ये देखिए हमने रख लिए थे दो घंटे और उसके बाद हम निकाल रहे हैं। ये हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे हम काट के निकाल के दिखाते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा हमारे शाही टुकड़ा बन के तैयार है। आप देख सकते हैं। और इसके अंदर का लुक भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा लेयर से बन के तैयार है। एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर, बहुत ही स्वादिष्ट है। इस तरह से हमारे बन के तैयार हो गया है शाही टुकड़ा। आई होप कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। हमारे इस तरह के और नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.